हेलो एवरिवान, माई नेम इस वपनिल जगताप and विलकम बैक तो आवर चैनल दैट इंडियन बैक्पैकर सो यार सबसे पहले आप लोगों का एक गोड नियोज देने ही है येस हम लोगों ने दो हजर सब्सक्राइबर्स का माइलश्टोन कम्पलिट कर दिया सो यार ये छोटी-छोटी जो कुशिया है मैं जो आप लोगों के साथ ही बातनी है करके क्योंकि आप लोगों के support के बेना ये कभी मुम्किन नहीं होगा मेरे लिए So thank you so much for all the support I know आप लोग expect करते हो कि मैं travel content share कर दूँ लेकिन lockdown के वज़े से मैं share नहीं कर पा रहा था लेकिन जैसे lockdown खतम हो जाए मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं अच्छे से अच्छा travel content आप लोगों के लिए लेकिया हूँ तो तभी के लिए हम लोग अपने Adobe Lightroom के ट्यूटोरियल जो भी चालू है उसे continue करते सो लेट्स गेट स्टार्टेड तो गाईज यह अपना Adobe Lightroom का fourth ट्यूटोरियल है जिसमें हम लोग आज बात करेंगे कि हम लोग किस तरह से Lightroom में presets create कर सकते हैं किस तरह से अपने settings हम लोग save कर सकते हैं उसी के साथ मैंने Instagram पे एक post share किया था Speedy Valley Bike Ride Tour का जिसमें मैंने moody theme बनाया था black moody theme थी वो तो आप लोगों के बहुत सारे लोगों के comments आये थी कि यार इसके बारे में tutorial बता देना तो आज का lecture बस उनके लिए है कि यास आप किस तरह से वो theme ला सकते हो और उसी के साथ किस तरह से यह setting सेव कर सकते हो जिससे आपको help हो जाएगा कि हमेशा आप लोगों को theme create नहीं करना पड़ेगा बस उस type का अगर photo आ जाए बस यह preset अपलाय कर देना आपका almost वही look आ जाएगा तो उससे बहुत अपना time भी save हो जाता आज हम लोग वही सिखने वाले लेकिन उससे पहले मुझे आप लोगों को यह बताना है कि यह moody theme लाते वग हम लोगों को split tone और tone code किस तरह से work होता है यह जानना बहुत ज़रूरी होता है अगर आप लोगों ने previous lecture नहीं देखा होगा तो please either यहाँ यहाँ किदर तो अपना link आजाएगा वो link पे click कर देना and वो lecture एक बार पढ़ देना and उसके बाद हम लोग यही से continue कर देंगे so guys editing start करने से पहले सबसे पहले मैं यह कर देता कि यहाँ पे auto mode पे click कर देता so that software itself adjust करना start कर देता है कि क्या settings शाहिए आपको अपने image में यह ज़्यादा कुछ नहीं करता बस ज़्यादा से ज़्यादा details लाने की कोशिश कर देता so that यह कर देता है कि highlights को थोड़ा सा कम कर देगा and shadows को थोड़ा बढ़ा देगा then अपने हिसाब से हम लोग इसको adjust कर पाएंगे ज़्यादा details शाहिए इसलिए मैं highlights को और कम कर रहा हूँ और shadows को बढ़ा रहा हूँ जब भी हम लोगों को moody theme बनानी होगी तो हम लोगों को color grade करते वक जाना पड़ेगा अपने color panel में आज हमें यहाँ पर यह black moody theme चाहिए तो color के साथ मैं इस तरह से खेलूँगा कि बाकी सब color निकल जाए और बस blackish type black and white type की हो जाए और जो मुझे color highlighted चाहिए for example यहाँ पर orange color जादा से जादा highlight हो रहा है तो मैं कोशिश करूँगा कि orange color छोड़के बाकी सब colors को minimal कर दो मैं दा हूँ हुँ कर दो कर दो अफ्टर कलर पैनल कि यहाँ पर इफेक्ट पैनल में हम लोग उसको और अच्छा बनाने के कोशिश कर देंगे डिहेज बढ़ाने के बाद थोड़े टीटल्स और बढ़ जाएंगे क्योंकि मैंने सैचुरेशन बढ़ाया तो यहाँ पर पिंक कलर ज्यादा देख रहा है तो मैं वह कम करने के कोशिश करूँगा तो यहाँ तो यहाँ तो अभी के लिए मैं तो अभी के लिए बस खेलना है आप लोगं को कलर के साथ यहाँ यह कलर थोड़े से अच्छा दिख रहे करके यहाँ पर मैं कोशिश करूँगा कि यह कलर रख दो जैसे मैंने कलर थेम के वारे में टोन कर्व में बता है था तो मैं टोन कर्व के साथ थोड़ सा ज्यादा खिलता तो यहाँ पर आरजीबी कलर में थोड़ सा शैड़ोज बढ़ाऊंगा यहाँ परफेक्ट एंड देन ब्ल्यू कलर में यहाँ पर लेके आऊंगा सो देट मुझे मेरे डिजार डिफेक्ट मिल जाए मुझे बढ़ाँ देट मुझे में था दो यहाँ पर लेक्ट पर लेगरे बढ़ाँ पर लेक्ट में देटे पर लेक्ट मुझे जाए adding some vignette for dramatic effect and done this is my effect so this is my final effect so this is the before and this is after so now to save these settings you can create your own preset just by pressing these three dots here you can get a option create preset as this is a black theme so I will name black moody then I will keep it so I will create a new group moody themes oh sorry moody themes done and yes they will get saved so if I import 0 from 0 and I will have the presets so simply you can go in this preset settings here you will get your final results so similarly as you have preset available then you can select any photo and if you can select any photo and if you have the same settings then just go to preset panel then go to preset panel and then just apply and with single click you will get your desired effect similarly for another image I will show you for this image just go to preset settings and then black moody and you will get your results obviously that photo and this photo is different and then you will need to do as I can select any photo as I will change the image so you will play the same depending on my choice and then So, देखा आपने कितना important है कि अपने खुद के preset save करना क्योंकि इससे हो जाता कि similar type का अगर कोई भी photo होगा और हम लोगों को similar colors चाहिए तो just with a single tap हम लोग वो colors नए photos में ला सकते हम लोगों का editing में बहुत ही ज्यादा time save हो जाता इसके वज़े से So, ये photo edit करते वक्त मैंने जो भी tools use किये अगर आपको कुछ भी doubts हो आप लोग previous lectures का reference ले सकते हो अगर वो समझ में नहीं आएगा तो बस मुझे comment section में बता देना कि भाईया ऐसे ही क्यों किया मैं आपके doubts solve करने की पूरी कोशिश कर दूँगा So, guys, hopefully ये video आप लोगों के लिए बहुत ही useful होगा हमेशा की तरह अगर आपको कुछ भी doubts है तो बस मुझे comment section में बता देना मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके सारे की सारे doubts clear सकूँगा अगर आप लोगों को आज का lecture पसंद आया होगा तो please like कर देना अगर subscribe नहीं कर दिया होगा तो please subscribe भी कर दे So, again, thank you so much guys for joining for today's lecture जल्दी मिलते अपने next tutorial के साथ Thank you